ऐसा कहा जाता है कि किसी भी व्यक्ति की कामियाभी के पीछे किसी एक वरत का हाथ होता है और उसकी बर्बादी के पीछे भी किसी एक वरत का हाथ होता है बह्यो महराज के मामले में ऐसा ही हुआ है पलक नामक खूबसूरत लड़की ने उनकी जिंद की भर की पुन्याई डुबा दी और अंततह बह्यो महराज को खुद को कोली मारना पड़ी पलक नामा किया खुबसूरत नागिन भईयो महराज के आश्रम में नोकरी करती थी और धिरे धिरे उसकी भईयो महराज से नजदी की बढ़ती चली गई उसकी नजदी की बढ़ाने में हिस्सेदारी थी सिवादर विनायक दुधाले और शरत देश मुक्की हालत ये हुई कि धिरे धिरे भईयो महराज इस यूती पर निर्भर रहने लगे और कहा तो यह भी जाने लगा कि उसने भईयो महराज के बेडरूम तक पर कबजा कर लिया था इस बात की पुस्टी बह्यो महराज की मां और बह्यो महराज की दोनों बहनों ने भी की जिनों ने कहा कि उस योती का इतना आतंक था कि बह्यो महराज के कमरे में उस योती से पूछ कर हमें अंदर जाना पड़ता था हालत यह भी रही कि जब भईयो महराज शादी कर रहे थे डक्टर आयोशी से तब योती द्वारा भारी हंगामा मचाया गया कुल मिलाकर योती भईयो महराज को पूरी तरह से अपने कबजे में करना चाहती थी और उसकी साजिश में साथ थे सेवादार, विनायक और शरत देशमुग जेहां भईयो महराज ने जीवन भर अपनी उचाई इतनी अधिक बड़ा ली थी कि उन्होंने नरिन मोदी तक का अंशन तुड़वाया था और जब देश व्यापी आंदोलन हुआ तब भी वे एक प्रमुक संत बनकर उप रहे थे हाली में उन्हें मदबदे सरकार द्वारा भी राजमंतरी का दर्चा दिया गया था इतनी अधिक उचाई प्राप्त करने के बाद भीयो महराज अंततह एक खुबसुरत नागिन की साजेश का शिकार होकर रह गए और उन्हें खुद को गोली मारना पड़ी नमस्कार दोस्तो अगर आपने अभी तक हमें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और साइड में बैल आइकन को जरूर दबाएं जिससे घमासान से जुड़ी हर ताजा अपडेट्स आप तक सबसे पहले पहुँचे